आई दोस्तों प्रॉल्म की अंडर्स्टेंडिंग लेते हैं रिप्रिजेंट फॉलिंग नंबर से इंटीजर विद अप्रॉप्रेट साइन देखें क्या कहा गया यहाँ पे जो नीचे देव हुए देखें स्टेटमेंट है इसको आपको क्या करना है नंबर फॉर्म में तब्दील करना है नंबर फॉर्म में बदलना है और कैसे नंबर होने चे इंटीजर बनाना है और उनके एप्रॉप्रीट साइन यह इंपोर्टन है यह इंटरस्टिंग रहेगा उनके साइन भी बनाने है दोस्तों देखिए mathematics में कोई भी चीज, कोई भी practical statement, कोई भी इस तरह की statement दी जाती है उसको हमें number और mathematics में बनाना ही होता है तो यह जो topic है, जो question है बहुत ही important हो जाता है कि हम किसी भी statement को mathematical और number form में कैसे बनाएंगे कैसे उसको समझेंगे, कैसे करते हैं, सबसे पहले first problem के तरफ चलते है एक aeroplane is flying at a height of 2000 meter above the ground ठीक है, अब आप इसको देखिए, थोड़ा visualize करेंगे, थोड़ा समझेए आपका ground level यह है, एक aeroplane देखिए, इस तरह से move कर रहा है कहाँ पर है, अगर aeroplane की देखिए, distance देखिए, कितरा है, तो देखिए, 2000 meter above the ground level है, तो यह हमारा जैसे ground था, यह हमारा ground था, तो इसके उपर हमने बना दिया, अब यहाँ पर क्या है, यह क्या है, अगर हम देखिए, तो logically यह क्या है, above है, above situation है, अब आपका logic क्या होता है, आपका logic होता है, positive, तो number का representation क्या होता है, positive of 2000 meter, तो sign क्या हो गया, positive number हो गया, 2000 meter, और इसको हम 2000 meter, ऐसी भी लिक्स करते है, positive अपने आप understood हो जाता है, यही इसका answer होगा, ठीक है, ना, second part की तरख चलते हैं, यह summary is in is moving at a depth 800 meter below the sea level, सबसे बहुत क्या क्या करना है, logically बना है, यह सब्सक्राइब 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 तो नीचे का symbol क्या होता है नीचे का symbol negative होता है negative sign से represent तो number कैसे represent लगा देंगे और number क्या है 8000 meter 8000 meter ऐसे लिख देंगे तो देखिए यही इसका answer यहाँ पर हो जाता है logically मैंने diagram बता दिया और यह देखिए structure मैंने mathematical और number form में आपको समझा दिया यहाँ ठीक है आगे चलते हैं, a deposit of rupees 200, ठीक है, अब आपको क्या करना है, deposit करना है, rupees क्या 200, ठीक है, एक bank बना दीजे यहां पर, आप बैंक आपने बना दिया, यहां पर, ठीक है ना, ठीक है, bank बना दिया, और आपने यहां पर क्या करें, आपने यहां पर, पैसे बना दीजे इस तरीके से, कितने 200 रुपे, 200 रुपीज, 100 रुपीज क्या करें है, deposit करें है, जब deposit करें है, deposit क्या है, आपने submit करें है, इसके अंदर जमा करें है, मतलब आपने कुछ invest करें है, आपने यहाँ पर चीजे अंदर रखी है, मतलब कि आपने जो भी कुछ किया है, वो क्या है, उसका एक positive symbol रूपीज ठीक है और अगर हम बोलें 200 ऐसे भी लिख सकते हैं 200 रूपीज ठीक है यही इसका आंसर हो जाता है positive understood है normal लिखा जाएगा ठीक है थर्ड पर चलते withdrawal of रूपीज 700 same bank हमने बना दिया क्या करना अब withdrawal करना यहां से पैसे निकालने हैं है यहां पर अब से07 रूपीज आपने विड्रॉ करने विड्राव विड्राव शब्सका मतलब क्या था इस बंच अचा सकते हैं तो लॉजिकली सबसे पहले हमने structure बनाया, उसका समझा कैसे कैसे चीज़े आ रही है, फिर money बनाया, money देखे कहाँ पर represent होगा, कितना represent होगा, और क्या है, withdrawal है या deposit है, तो deposit का हमने positive से देखा, withdrawal उसका opposite, negative से लगा दिया, ऐसे ही हमने इससे पहले भी above और depth के केस में भी देखे, यहाँ पर logic लगा कि इसको reverse direction, opposite direction में इसके symbol बनाया, इस तरीके से तो सब्सक्राणूम solve कर सकते हैं, thank you,